वेल तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आप लोग का स्वागत है Normy Wrestling में। इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं क्या Brock Lesnar अपने पुराने वाले लुक के अंदर वापस डब्ल्यू के अंदर देखने को मिल सकते हैं, इस थिंग के बारे में एंड डिस्कस करने वाले हैं बैकलैश को लेकर एक काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने को मिली है जो कि मैं आप लोग को स्पेशली दिखाना चाहूँगा, तो इस बारे में बात करेंगे। और क्या है भाई Jake Paul जो कि समर स्लैम के अंदर मैच रसल कर सकते हैं या फिर कुछ हमें चीज़ें ऐसी देखने को मिलेगी जो कि Jake Paul को लीड करते हुए दिखाई देने वाली है लोगन पॉल के ब्रदर को समर स्लैम के लिए या फिर डब्ल्यू के एक, एक अंदर मैच रसल करने के लिए, इस बारे में बात करेंगे। चैड गेबल की एक टीम देखने को मिलने वाली है जो कि हील टीम होगी एंड रोमन रेंस से रिलेटेड भी अपडेट्स है जो कि उनके bloodline face face bloodline को लेकर, तो काफ़ी कुछ अपडेट्स है, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और जिस किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी कुछ इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए। ओके, सो चलते हैं फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं। सो टॉपिक की शुरुआत करते हैं first of all LA KNIGHT को लेकर। सो, कल का जो स्मैकडाउन देखने को मिलेगा ऑब्वियसली बहुत ही बड़ा होने वाला है। LA Knight versus AJ Styles का मैच भी देखने को मिलेगा जिसके अंदर अगर जो भी जीतेगा वो कोडी रोड्स को चैलेंज करेगा for the WWE undisputed championship. तो यहाँ पर एलए नाइट अपना पहले से ही दावा ठोकते हुए दिखाई दे रहे हैं कि उनको डब्ल्यू के अंदर वर्ल्ड टाइटल की काफ़ी ज़्यादा नीड है, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा उनको वर्ल्ड टाइटल की ज़रूरत है, तो इसलिए वो काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि वो अगला मैच जीतें और वर्ल्ड टाइटल पिक्चर में जाएं। तो ये कुछ भाई एलए नाइट की वार्निंग है और वो जीतना जरूर चाहेंगे। वैसे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट वन अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये अपडेट है बैक स्टेज को लेकर, सॉरी बैकलैश को लेकर, बैक स्टेज निकल गया बैकलैश। तो बैकलैश का एक वीडियो देखने को मिला जहां पर स्टेज स्टेज बनते हुए दिखाई देगा, जिस एरिना के अंदर मतलब बैकलैश हमें देखने को मिलेगा। तो आप ये वीडियो देख सकते हो जिस वीडियो के अंदर हमें यहाँ पर बैकलैश के अंदर कौन सा चेयर देखने को मिलने वाला है, वो चेयर देखने को मिल चुका है। स्टेज की ऑब्वियसली अभी कुछ तैयारी वैयारी हुई नहीं है, स्टेज हमें वही नॉर्मली कुछ अच्छा थोड़ा बहुत अच्छा खासा देखने को मिल सकता है। बट यहाँ पर जिस तरीके से आप वीडियो देख रहे हो इस वीडियो के अंदर क्लियरली देखने को मिल रहा है कि जो बैकलैश के लिए जहां पर बैकलैश देखने को मिलेगा वो एरिना स्टार्टिंग अभी से हो चुका है, मतलब प्लानिंग करना शुरू कर दिया उन लोगों ने और सेटअप करना शुरू कर दिया है बैकलैश के लिए, तो बहुत ही अच्छी बात है। और चेयर भी प्रिपेयर कर लिया है, तो ये वीडियो फुटेज के अंदर आप सभी लोग देख ही सकते हो। वैसे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट वन अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये अपडेट है ऑल एलीट Wrestling को लेकर। डब्ल्यू के रेसलर क्या ऑल एलीट Wrestling के अंदर जाते हुए दिखाई देंगे? मैंने बहुत सुना अभी यार कि बहुत सारे सुपरस्टार्स का कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाएगा, बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने वाले हैं डब्ल्यू के, क्या उनमें से कोई सुपरस्टार ऑल एलीट Wrestling जैसी कंपनी के अंदर जाते हुए दिखाई देगा? तो let me clear something, मैं तुम लोगों को कुछ क्लियर करना चाहता हूँ। बात यह है कि भाई देखो यार, अभी फिलहाल के टाइम पे जिस तरीके से सिचुएशन चल रही है ऑल एलीट Wrestling के साथ में, उनका बेड़ा गर्क है।
बेड़ा गर्क है। तो ऐसे में यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू ई का कोई भी रेसलर, इवन यहाँ पर इंटरनल रिपोर्ट देखने को मिली है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई का कोई भी रेसलर, चाहे उसका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो रहा हो या फिर ना खत्म हो रहा हो, बहुत कम इंटरेस्टेड है ऑल एलीट Wrestling जैसी कंपनी में वापस जाने के लिए। वहाँ के बंदे न्यू जापान और या फिर दूसरे टीएनए जैसी कंपनी के अंदर चले भी जाएंगे, लेकिन ऑल एलीट Wrestling के अंदर जाने की इच्छा को अपने मार दिए हैं। उनको नहीं लगता कि अब ऑल एलीट Wrestling के अंदर जाना उनके लिए कुछ बेहतर हो सकता है। तो ये कुछ भाई ऑल एलीट Wrestling का डाउनफॉल बहुत ही अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। रेसलर्स यहाँ पर अब काफ़ी कम ज़्यादा इंटरेस्टेड है, मतलब है भाई थोड़ी बहुत अच्छी कंपनी है बट फिर भी कम इंटरेस्टेड है उस बंदे की बेवकूफ़ी की वजह से, उस मालिक की, ऑल एलीट Wrestling के मालिक की बेवकूफ़ी की वजह से। वैसे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट वन अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये अपडेट है Chad Gable and the Creed brothers को लेकर। तो रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग जो कि Chad Gable and the Creed brothers, ये टीम हमें देखने को मिलने वाली है। ये जो पूरी हील टीम है, चैड गेबल हील टर्न हुआ पिछले हफ्ते हमें यहाँ पर रॉक के अंदर देखने को मिला, इसी हफ्ते मतलब इसी हफ्ते। तो चैड गेबल और the creed brothers ये तीनों सुपरस्टार्स मिलकर अपना ये वाला हील वाला फैक्शन चलाते हुए दिखाई देंगे, जो कि हो सकता है सैमी जेन के ऊपर भारी भी पड़ जाए। तो let's see भाई, क्या पता हमें यहाँ पर चैंपियन भी बनते हुए दिखाई दे जाए। सो I hope so कि ऐसा कुछ हो जाए। Chad Gable and the Creed brother, I know, मतलब हो सकता है Chad Gable and the Creed brother maybe इनको डब्ल्यू आगे चल के फैक्शन के तौर पे प्लान करे, डब्ल्यू यहाँ पर इनको टैग टीम टाइटल्स भी दे, तो हो सकता है कि ऐसे कुछ प्लान्स भी देखने को मिल जाए। बट फिलहाल के टाइम पे इनिशियल प्लान्स यही है कि Chad Gable and the Creed brothers को एक साथ लाना है। तो भाई मुझे लग रहा है बहुत सारी टीम नहीं हो जाएगी, let's see. वैसे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट वन अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो कि है Jake Paul and Logan Paul को लेकर। तो रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग एंड इवन यहाँ पर Jake Paul अपने रिसेंट के इंटरव्यू के अंदर मतलब लोगन पॉल कहते हुए दिखाई देते हैं Jake Paul को लेकर, जहाँ पर उनका ये कहना था कि डब्ल्यू फ्यूचर के अंदर Jake Paul का एक मैच जरूर रसल करवाएगी और Jake Paul डब्ल्यू के अंदर रसल करना चाहेंगे और समर स्लैम के अंदर मैं तो अपनी टाइटल डिफेंड जरूर से करूंगा, बट वहां पर मैं ऐसा सोच रहा हूं, यानी कि वो चाह रहे हैं कि Jake Paul का भी वहां पर इन्वॉल्वमेंट हो और जिससे आगे चल के वो एक मैच भी रसल करें, यानी कि Jake Paul को डब्ल्यू लाना चाहेगी समर स्लैम के लिए, मैच के लिए भी हो सकता है उसके बाद हमें डब्ल्यू किसी इवेंट के अंदर मैच करवाते हुए दिखाई दे जाए, या तो सऊदी के इवेंट के अंदर या तो डब्ल्यू समर स्लैम के अंदर प्लान बनता है तो वहां पर ही करवा दे। लेकिन यहां पर Jake Paul को लेकर लोगन पॉल चाहते हैं और इवन Jake Paul भी चाहते हैं कि उनका फ्यूचर में डब्ल्यू के अंदर कोई ना कोई मैच देखने को मिले। एंड that's it भाई, दोनों भाई बहुत ही बड़े अच्छे खासे परफॉर्मर है, हमने ऑलरेडी देख रखा है भाई। तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि लोगन पॉल अपने भाई Jake Paul को भी लाते हुए दिखाई दे सकते हैं साथ ही साथ और फिर मज़ा और डबल बन जाएगा फिर तो ठीक ही है। वैसे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट वन अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो यह अपडेट है जो कि है भाई साहब रोमन रेंस एंड जे उसो और जिमी उसो को लेकर। तो जे उसो अपने रिसेंट के एक बम्प का जो कि हमें शो देखने को मिला था उसके अंदर जे उसो डिस्कस करते हुए दिखाई देते हैं ब्लड लाइन को लेकर, जहां पर जे उसो अपनी कुछ अंदरूनी इच्छा को जताते हुए दिखाई देते हैं, जहां पर जे उसो का कहना था कि वो चाहते हैं कि ब्लड लाइन एक फेस वाली ब्लड लाइन जो हमें पहले देखने को मिलती थी वो वाली ब्लड लाइन का रियूनियन हो और ये एक फेस सुपरस्टार के तौर पे जो फेस पूरी ब्लड लाइन है वो यहाँ पर डब्ल्यू को थोड़ा बहुत रन करते हुए दिखाई दे जाए, डब्ल्यू के अंदर रन करते हुए दिखाई दे जाए। यानी कि जे उसो चाहते हैं कि one last time face bloodline, यानी कि सारे के सारे सुपरस्टार अच्छे खासे हीरो वाले सुपरस्टार फेस ब्लड लाइन हमें देखने को मिले डब्ल्यू के अंदर। तो I hope so कि भाई जे उसो की इच्छा पूरी की जाए और डब्ल्यू यहाँ पर जिस तरीके से स्टोरी लाइन चला रही है सोलो सिकोआ के साथ में, तो don't worry जे उसो आपका इच्छा बहुत जल्दी पूरा ही होता हुआ दिखाई देगा। वैसे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट वन अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये अपडेट है the beast incarnate Brock Lesnar को लेकर। I know comments में बहुत सारे सवाल आते हैं कि भाई Brock Lesnar को लेकर आप कहना क्या चाहोगे, Brock Lesnar क्या हमें पुराने वाले लुक के अंदर देखने को मिल सकते हैं, Brock Lesnar पुराना वाला देखने को मिल सकता है। I know 2019 वाले Brock Lesnar की डिमांड बहुत करते हो, वैसे तो उसने मैच भी आ रहा था फिर भी, बट क्या Brock Lesnar हमें अपने पुराने लुक में देखने को मिलेंगे, क्वेश्चन ये है। तो अभी देखो यार, अभी के हिसाब से अगर इतना लंबा ब्रेक देखने को मिला है समर स्लैम से अभी तक हमें Brock Lesnar नहीं देखने को मिले हैं, तो ऐसे में यहाँ पर इतना लंबा ब्रेक के बाद डब्ल्यू Brock Lesnar को उस वाले पोजीशन के अंदर वापस ला सकती है जो हमें 2019 के अंदर 2020 के अंदर छोड़ के गए थे। यानी कि Brock Lesnar एक बार फिर से वो हील और डेंजरस Brock Lesnar देखने को मिल सकते हैं, और जो कि ऑलरेडी उस Brock Lesnar को सभी लोग पसंद कर सकते हैं और करते हैं। अगर ओल्ड वाले Brock Lesnar रिटर्न करते हैं तो डब्ल्यू का यहाँ पर काफ़ी बढ़िया डिसीजन होगा इस टाइम पे, क्योंकि टाइम यहाँ पर काफ़ी अच्छा खासा हो चुका है, तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं OLD Brock Lesnar हमें देखने को मिले। बाकी आप लोग के थॉट्स ओपिनियंस क्या है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, व्हाट्सएप और इंस्टा पे फॉलो कर लो, ठीक है, Twitter पे भी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन। हर बार ये गेम करे, खून मेरा बॉयल करे, लिखनी है कहानी मुझे बोलो ना जुबानी, इन्हें ले लिया सौ फेरा, दिखता ना इनका सवेरा, वर्ड्स और रीलोड स्टार्टअप।